नमस्कार दोस्तों, sonakshi IVF से मैं Dr. Pooja Dhir Bhayana। दोस्तों, ओपीडी में जब भी किसी यंग कपल को एडवाइस किया जाता है कि हाँ आपको IVF की ज़रूरत है, तो सबसे पहला सवाल आता है कि अभी तो हमारी उम्र छोटी है, तो क्या सच में हमें IVF करवाना पड़ेगा? दोस्तों, IVF की कुछ इंडिकेशंस ऐसी होती हैं जिनमें कि कम उम्र में भी हमें IVF करना पड़ता है, जैसे कि ट्यूब्स का बंद होना या शुक्राणु की रिपोर्ट्स में दिक्कत होना या कोई अन्य प्रॉब्लम होना जिस कारण से किसी कपल को IVF की ज़रूरत पड़ रही है। तो ऐसी कंडीशंस में अगर वह कपल ये सोचना शुरू कर दे कि कोई बात नहीं, हमारे पास अभी अगले पाँच, छः, दस साल हैं, उसके बाद हम IVF करवा लेंगे, तो शायद मैं इस सोच को गलत बोलूँगी। क्यों? क्योंकि जब भी हम IVF करते हैं उसमें सक्सेस रेट्स के या रिजल्ट्स की जो बेस्ट प्रिडिक्टिव वैल्यू होती है, माने जिस चीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा निर्भर करता है कि IVF का रिजल्ट कैसे आने वाला है, वह है किसी भी फीमेल की एज। क्यों? क्योंकि एज के साथ साथ, एज बढ़ने के साथ साथ किसी भी फीमेल में एग्स की मात्रा और एग्स की गुणवत्ता दोनों कम होनी शुरू हो जाती है और लगभग 35 इयर्स या 37 इयर्स के बियॉन्ड यह चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलती हैं। That is why success rates in a young couple, माने अगर फीमेल की एज कम है तो उसमें सक्सेस रेट ज़्यादा रहेंगे एज कंपेयर टू जो फीमेल हमारे पास सैंतीस, अड़तीस या चालीस साल में IVF करवाने के लिए आ रही है। कभी-कभार कुछ ऐसे कपल्स भी आते हैं जिन्हें शायद आठ नौ साल पहले IVF करवाने को बोला गया और उन्होंने इंतज़ार करते करते बहुत लंबा टाइम बिता दिया। And literally in those cases females हमारे पास ऐसी उम्र पे आती हैं चालीस, बयालीस, पैंतालीस, जहाँ पर उनके खुद के एग्स हम यूज़ नहीं कर पाते हैं, जहाँ पर हमें मजबूरी में उन्हें एग डोनेशन की सलाह देनी पड़ती है। तो दोस्तों, अगर आपको किसी ने IVF बताया है तो डेफिनेटली ये जानने की कोशिश ज़रूर कीजिए कि IVF क्यों करवाना है, और अगर ऐसा इंडिकेशन है जो कि आगे चलकर कभी चेंज नहीं होने वाला है तो उस कंडीशन में डेफिनेटली आपको IVF जल्दी करवाना है, बिकॉज IVF करना इज डिपेंडेंट अपॉन इंडिकेशन क्या है, it is not dependent upon कि आपकी एज क्या है। Thank you, bye for now.